नमस्कार मैं अज़ाज़ाद और आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब व्लॉग एक्स्प्लोरिंग माइल्स में दूसरा व्लॉग है इससे पहले वाला जो पहला व्लॉग है वो मेरा मेरे मात्रबाशा मराठी में था लेकिन जो मेरे आउट आफ स्टेट जो दोस्त है उनका कहना था कि भाई व्लॉग तो बहुत अच्छा बना था लेकिन प्रॉब्लम यह आने लगी कि लैंग्वेज हमको समझ में नहीं आ रही थी तो मैं सोच रहा था कि अगर लोकल प्लेसेस बाहर कहीं एक्स्प्लोर हो और यहां का लोकल टूरिजम बढ़े तो अच्छा है कि आगे आने वाले जो व्लॉग है या फिर जो सब आगे के व्लॉग व्लॉग्स है मेरे वो हिंदी में ही होंगे शायद से तो देखते है चलिए ले स्टार्ट अच्छार्ट मैं और सूरज अभी अलीबाक से यहां पर बाइक से आये हैं तो आभी हम पहुचे हैं कूडा कूडा केवज हमारी बाइक रोड से अंदर आने के बाद थोड़ा बाहर रखनी बड़ी लगबग केवज से सो मेटर दूर तक तो आगी का जो सफर है हम लोग को पैदल करना है तो चल यह स्टार्ट करते लगबग यहां पर पहुचने के लिए साड़ी तीन घंटे लगे हमको आली बाग से कूडा केवस पर और अग्यूचे अग्यूचे लगबग यहां पर पहुचने के लिए साड़े तीन बज़े है अभी साड़े तीन बज़े है हम लोग अभी पहले खाना खा लेते हैं उसके बाद जो जगह है जो केवस है वो एक्स्प्लोर करेंगे आपके साथ खाना हो गया है और अभी बहुत लेड़ भी हो चुका है तो उस हिसाब से जल्दी जल्दी आपको एक्स्प्लोर करने की कोशिश करेंगे जो मेरे पीछे सब आपको दिख रहे है वो केवस है तो केवस के बारे में जानने से पहले थोड़ा हिंदुस्तान के इतिहास के बा आप तक दक्षिन मध्ध भारत पर राच किया यहां मोर्य वहंश के पतन के बाद शक्तिशाली हुआ था अशोक की मुरुत्यू के बाद सात्वानों ने खुद को स्वतंत्र गोशित कर दिया पुड़ा जो गुफाए है मेरे पिछे यह सात्वान कालियन राजाओं के कालखंड में इसा फुर्व पहले सतक से शुरुवात का निर्माण इनका हुआ था गवतोमी पुत्र यग्यश्री सातकरणी के कालखंड में इन गुफाओं का जाधा तर निर्माण हुआ है यह गुफाए महाबू पाड़ों में इस्तित है यह जो पहाड दिख रहे है आपको यह सब महाबू पाड़ों में इस्तित है उस वक्त सात्वान राज्जाओं के राज्च को भुक्ती नाम से जाना दाता था और भुक्ती के अधिकारियों को महाबोज कहते थे महाबोज एक पत था, एक सातवानों के नीचे, मतलब जो भुक्ती थी, जो एरिया था, उसका एक अधिकारी के तौर पे वो एक पत था, जो महाबोज था, तो सातवान सामरा जो महाबोज थो थे, उनमें मांधव परिवार था, यह मांधव परिवार की प्रमुकेंद्र थी, यह गुफा है, यह गुफा है मुख्य था मानदार बंदर गहा के पास, मतलब इन गुफाओं के सामने एक क्रेक है, क्रेक का नाम मैं आपको उपर जाने के पट थोड़ा, उपर जब एक्स्प्लोर करेंगे तब बताउंगा, तो ऊपर जाने के बाद दिखेगी, तो आगे ए गुफाओं का निर्माण किया था, इसलिए ऐसा माना जाता है कि यह इन गुफाओं का एक्चुल जो निर्माण है वो व्यापार के लिए किया गया होगा, इन गुफाओं की कोज अंग्रेश जमाने में 1848 में हुई थी, मान्दाओं मतलब रोमन लेखकों ने उले किया हुआ मेंडागोरा बंदर है रोमन जो लेकट है उन्होंने इसके बारे में लिखा है तो यह वही बंदर है जिसको उन्होंने मेंडागोरा करके लिखा है यह कुल मिला के 26 गुफा है उसमें से चार चत्यव रूह मतलब पराथाना सखल है एक सभामंडप है और विहार उसमें से अम जो उसमें कीया करम देखेंगे यहां से एक नंबर शुरूवात होती है एक नंबर से आगे तक जो šिला लेख है मतलब कुछ लिखा हुआ है या फिर कुछ नक्षी नक्षी काम किया गया हूआ तो एक्चौल यह जो सब गुफायं है । इनके उपर जो शिला लेख है इन शिला लेख है मतलब यह बनाने के लिए जिननों ने च을शपम दान दिया है उनके बारे में सब डीटेल्स में लिखा गया है तो ये हम लोग एक्स्प्लोर करेंगे ये जो गुफाएं है ये बाउद्ध धर्म के हीनियान पंत से संबंदित है उस समय मतलब हीनियान पंत के समय स्थूपूजा बहुत प्रचलित थी तो चलिए अभी गुफाएं एक्स्प्लोर करते हैं आपको थोड़ा अंदर के तिरफ दिखाता हूँ जो शीलाला के या फिर जो वहां पर नक्षी काम किया गा है मतलब जिससे हाती है गौतम बुद्ध की मूर्ती है इनके बारे में तोड़ डीटेल्स जानने की कोशिश करे पर जो शीलालेख है वो प्राकूर्ट भाष्या भी दिखा है तो उसका डीटेल मैं भी आपको बता मुला जितना मेरे पड़ा है मतलब जितना मेरे बुक्स में या फिर सोचल मेडिया से अनि जो लिया है वो आपको बताने की कोशिश करूँगा ये शीलालेख यहां से शुरूआ होके यहां पर एंड हुआ है और फिर से सगेंड लाइन इसकी यहां से शुरूआ होके यहां पर एंड हुए मतलब यह कंदीनी लिया है उन्होंने यहां से यहां तक तो अभी इस यहां कि शासनकरता स्त्री महाभुजी विजया, उसका पुत्र महाभुज, काम उन्ची, सुलस अदत्त और उसकी पत्नी उतरदता, इनका उत्र शिवगुती, इसने ये निवाज बानने के लिए, इसने दान दिया है, ऐसे यहां पर निखा गया है, इन गुफाओं को दान द का पुत्र महाबोज मादव खंद पालित इसके पास लेखक का काम करते थे अभी हम लोग जाएंगे अंदर पर अंदर क्या-क्या है मैं आपको थोड़ा एक्सप्रोड रहोगा अभी हम लोग अंदर आया है अंदर के विढ़ा है अभी थोड़ा मोबाइल फ्लैश्लाइट मारके हम लोग आपको दिखाने के पूशिश करेंगे कि अंदेर बहुत रहा है और दो खंपे हैं उसमें से एक हिमा भी तक है और तुसरा कमड़ उटा हुआ है तो वो दिखाने क पूशिश करेंगे फ्लैश्लाइट में और उसके बाद थोड़ा अंदर एक्स्प्रोर करने के पूशिश करो मारके साथ है अभी यह एक खंपा है यह वो बिख से है अबतला वी तो पूटा नहीं है और तुसरा यहां पर एक धुबा था जो भी पूरा टोप चुका है तो इनके बीच में से आपक एक स्टूप देएगा यह स्टूप है और स्टूप के निचले हिस्से को हम लोग निव करेंगे या फिर मराठी में उसको जोता बोलते है उसके उपर मेधी है मेधी के उपर वेधी का पट्टी है एक्साट्टी है यहां पर यह मेधी है मेधी के उ इसको अंड बोते हैं और अंड की उपर हर्मिका है अब हम लोग आए है गुफा नमबर दो की तरफ गुफा नमबर तो यह छोटा एक निवास है और अभी अंदर चल के देखते हैं कि अंदर क्या है बाद में आगी गुफाओं के तरफ चलेंगे खोड़ा अंदर आने के बाद एक हम लोग इसे शहर में देखते हैं या फिर गाओं में हमारे घर में सोफा टाइक बना हुआ था है वैसे ही यह सोफा टाइक बना है यहाँ पर कुछ लिखा तो नहीं दिख रहा है और अंदर एक छोटा रूम है बस यहाँ पर दूसरा को प् लोग से तिन गूफा नममर 3 भी एक छोटा निवास है जैसे वहां देखने मिला मतलब गूफा नमर 2 वैसे ही गूफा नमर 3 में वैसे ही कंस्ट्रक्षिन है बइचने के लेग थोड़ा सा सोफा टाइप बनाया हुआ है ऑपर आदर एक छोटी रूम है गूफा नम्बर 3 के वो यसी स्टुपा यहां पर बना हुआ है, वो आपने आपको दिखा दूँआ है की नंबर गुफा देखें में के पास हम लोग अभी जाएं कि चार नंबर गुफा के पास लेकिन फोड़ी ऊपर है तो हम लोग अभी आगे अगे अगे आपके हें कर अभी हम लोग आइखें लेकिन यह जो गुफा है चार नंबर यह लगब एक नंबर गुफा से काफी मेल आती है अभी चार नंबर गुफा देखने के बाद अभी हम लोग जाएंगे पांच नंबर गुफा के तरफ अभी आये हैं हम लोग गुफा नंबर पांच के पास गुफा नंबर पांच जो मेरे पीछे देख रहे हैं वो गुफू निवास है बिलकुल उसके पाजू में बाहर की तरफ एक पानी की टंकी बांदी गई है अभी आये हैं हम लोग गुफा नंबर पांच में और मेरे बीचे एक शीला ले जो प्रापुर्तों पारी भशा में निखा गया है शीलाले के बारे में अगर बताना है तो ये शीलाले ये बताता है कि ये पाच नमबर उफा के अंदर दो भिकू रहते थे उनका नाम था पाती मित्र और अगनी मित्र जो अगनी मित्र थे उनकी बहन नागनी का उसने बहुत धर्म का स्विकार करके वो शुरुआत के दौर मे यह भी भिगु थी उसकी जो शिश्चे थी बोधी और असाल मीता यह तीनों ने मिलके मतलब पदुमनिका बोधी और असाल मीता इन तीनों ने मिलके यह जो गुफा नमर पाच है यह बांदने के लिए दान दिया है यहीं यहां पर अंदर इन पिकू निवास है बेल्कुला अंधरा है कुछ दिखाइने दे रहां उसके इसे बाज़ो बाजु आजु में दो विकू निवास है बाहर बारामदा बिल्कुल कॉमन है और बाहर एक पानी की टंकी है यहां पर एका हाथ है किसकी सून और वी है और कापी डामेज हुआ है उसको, तो आप देख से पेस में, और यहाँ पर हादी के बिल्कुल बगल में एक गौतम मुर्चर की मूर्ती है, यह मूर्ती मैं आपको फोटो में दिखा के थोड़ा एक्स्प्लोर करूँगा उसके बारे में, पहले मैं एक फोटो दिखाता अभी जो मेरे बाजु में जो फोटो है, वो बिल्कुल मेरे पीछे भी है, तो मैं थोड़ा एक्स्प्लोर करने के लिए, वो मैंने बाजु में रगाया है, तो उसके बारे मैं आपको थोड़ा डीटेल्स में बताता हूँ, मेरे पीछे जो मूर्ती है, वो गौतम ांगानी के शिवद है नाग दिखाए गया कैенты है। वह गणल की कुमल्ग के उपर है और उसके नीचे धम Worksirm है और शिट्र हॉं результат नाग लोगे पकडा हुआ है कि ओक लिए जाए य। बिल्स के जांनक हो नाट के चित्र बनाए गये हैं। उनकी इतॉप सहर के बिखे दोपना है। और हम भीए धोड़ हम लोग यह थोड़ा एक्सपोर करने होने के पाद अंदर को देखा है। आदर हम लोग आहें। को में आदरेम फिल्ह करें। तो जैसे मेरे पीछे वरनम किया है गौतम बुद्ध धमब्रवरत आवसपनमगेट ने उनके साथ में पदमपानी और चक्रपानी उनके दो शिश्य है यह सब यहां पर सेम वैसे भी मुर्ती है और उसके नीचे एक शीलालेख है तो शीलालेख में ऐसे लिखा गिया है कि यह जो शीलालेख है यह मुर्ती है यह बनाने के लिए एक धिकु ने दान दिया है अभी गौतम बुद्ध के मुर्ती देहने के बाद उनके बाजो में बिल्कुल एक शीलालेख लिखा गया है उसके बारे में हम लग थोड़ा कुछ जानेंगे यहां की जो स्त्री शासनकर था इनका पुत्र शीवगूती और उसकी पत्नी विजया इनके तीन पुत्र थे उन्होंने ये जो सब गुफा है यह सब खोधने के लिए जो आउजार दिये यो उन तीन लड़कों ने दिये और इसके अंतर जतने भी खंबे हैं यह जो खंबे दिख रहे हैं आभी मैं आगे आपको दिखाऊंगा, यह जो खंबे है, यह खंबे खोदने के लिए उनकी तीन पुत्रिया, मतलब शिवभूती के, शिवभूती और विजिया के तीन पुत्रिया इन्होंने दान दिया था, अभी यह शीला लेख देखने के बाद अभी थोड़ा हम लोग अंदर जाएंगे यह जो तीनों भी मुर्थिया हैं, जो मैंने पहले आपको बताया कि गौतम बुद्ध भगवान धमप्रवर्दन आवस्ता में बैटे हैं, पद्मपाणी और चक्रपाणी उनके बाजू में हैं, नाग लोग बिलकुल उनके नीचे, जो कमल का फूल है, उसके नीचे धमच पकड़े हुए हैं, और उनकी फैमिली और उनके प्रजाजन उनके साथ में हैं, यह सब एक ही जैसी मुर्थिया, सब अंदर है, मतलब यह तीन मुर्थिया है, लेकिन तीनों भी एक जैसी दिख रही है, उसके बाद यहाँ पर एक बहुती अच्छी मुर्थि बनाई गई ह है, अंदर एक स्टुपा है, सेम वैसी मुर्थिया बिल्कुल अपोजिट साइड में, मतलब उसके सामने के बाजू में है, मतलब दोनों दिवारों पर सेम वैसे की वैसे मुर्थिया लगाई हुई है, नीचे बैठने के लिए देखिए, सोफा जैसे बोलते हम लोग, सोफा जैसे कुछ बनाया हो है बैठने के लिए, पत्थर ये खोद के, और देखिए यहाँ पर एक शिल्प है, उसके उपर एक आदमी, शेर की पूछ पकड़े हुए है, उसके आगे घिरन दिखाया गया है और उसके आगे हाती है, और फिर से वैसा ही आदमी फिर शेर की पूछ पकड़े खड़ा हुआ है